नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Ravi पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में हम उत्तराखंड करंट अफेयर्स पढ़ने वाले हैं, जिसमें दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन शामिल किए गए हैं। तो चलिएगा शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को, जिसका पहला क्वेश्चन रहेगा कि हाल ही में किसने मिसेस इंडिया ग्लेम 2024 का खिताब जीता है? राइट आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन ए अर्चना चंद ने। ठीक है, तो याद रखिएगा कि अर्चना चंद ने मिसेज इंडिया ग्लेम 2024 का खिताब अपने नाम किया है। ठीक है, अर्चना चंद की बात करें तो यह दोस्तों थल पिथौरागढ़ के अधौली गांव की रहने वाली हैं। ठीक है, तो आपको इसका निवास स्थान भी याद रखना है कि अर्चना चंद कहाँ की रहने वाली हैं, तो यह दोस्तों पिथौरागढ़ की रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे टीचर आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित किया गया दोस्तों रोशन बलूनी को। सही आंसर है हमारा ऑप्शन बी। ठीक है, तो रोशन बलूनी जिन्हें दोस्तों टीचर आइकन अवार्ड से सम्मानित किया गया है, यह दोस्तों एक हिंदी विषय के प्रवक्ता हैं। ठीक है, और इन्हें यह पुरस्कार दोस्तों शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट नवाचार, प्रयोग, उपलब्धियों और सामाजिक कार्यों के लिए दिया गया है। यह वर्तमान में दोस्तों एकेश्वर के नौ गांव खाल जीआईसी कॉलेज के प्रवक्ता हैं। ठीक है, तो एकेश्वर ये कहाँ पर स्थित है? तो यह दोस्तों पौड़ी गढ़वाल जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे मरणोपरांत Tenzing Norgay national adventure award 2023 से सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यह दो पहली बार दिया गया है, ठीक है, किसी महिला को। तो आपको याद रखना है कि मरणोपरांत Tenzing Norgay national adventure award 2023 से सम्मानित किया गया है सविता कंसवाल को। सही आंसर है ऑप्शन बी सविता कंसवाल। यह उत्तराखंड के उत्तरकाशी जनपद की रहने वाली हैं। ठीक है, ये और ये जो पुरस्कार दोस्तों प्राप्त किया तो इनके पिता राधे श्याम कंसवाल जी के द्वारा प्राप्त किया गया था। ठीक है, और ये जो शहीद हुई थी दोस्तों तो द्रौपदी का डांडा की चढ़ाई करते समय भूस्खलन की चपेट में आने से शहीद हुई थी। ठीक है, तो ये भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चौथा क्वेश्चन है कि उत्तराखंड का पहला बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज कहाँ बनाया जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राज्य का पहला दोस्तों बालिका स्पोर्ट्स कॉलेज जो बनाया जाएगा तो वह लोहाघाट चंपावत में बनाया जाएगा। सही आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, और दोस्तों ये जो घोषणा की है मुख्यमंत्री के द्वारा की गई। ठीक है, और इसके बारे में जो बताया तो खेल मंत्री है हमारी रेखा आर्या, उन्हें उन्होंने बताया है। ठीक है, तो आप याद रखिएगा कि खेल मंत्री हैं वर्तमान में उत्तराखंड की रेखा आर्या। अगला प्रश्न है राज्य के किस वेटलैंड आरक्षित का नाम परिवर्तित कर सीताबनी कंजर्वेशन रिजर्व रखने की घोषणा की गई है? तो ये की गई है दोस्तों पावलगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व नैनीताल की। ठीक है, पावलगढ़ कंजर्वेशन रिजर्व नैनीताल में स्थित है, जिसकी स्थापना की गई थी दोस्तों 2012 में। इसका नाम दोस्तों अब परिवर्तित किया गया है और नया नाम रखा गया सीताबनी कंजर्वेशन रिजर्व। ठीक है, राज्य में दोस्तों चार कंजर्वेशन आरक्षित हैं, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, पहली है दोस्तों नैना देवी हिमालय हिमालयी वर्ल्ड कंजर्वेशन रिजर्व, जिसकी स्थापना दोस्तों 2015 में की गई थी और यह राज्य की सबसे बड़ी कंजर्वेशन आरक्षित है। ठीक है, दूसरा है दोस्तों आसन वेटलैंड आरक्षित, जिसकी स्थापना 2005 में की गई थी और यह देहरादून में स्थित है। तीसरी है दोस्तों झिलमिल वेटलैंड आरक्षित, जो हरिद्वार में स्थित है, इसकी भी स्थापना 2005 में की गई थी। ठीक है, और चौथी है दोस्तों पावलगढ़, जिसका नाम चेंज किया गया है। तो चारों आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, गणतंत्र दिवस समारोह में राज्य के कितने पुलिसकर्मियों को राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? सही आंसर रहेगा फ्रेंड्स तीन। ठीक है, तो तीन पुलिसकर्मियों को राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया गणतंत्र दिवस समारोह में। ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। ठीक है, और कुल जो दोस्तों पुलिसकर्मियों को सम्मानित किया गया उनकी संख्या है 26, जिनमें तीन है दोस्तों राज्यपाल उत्कृष्ट सेवा पदक प्राप्तकर्ता, चार हैं दोस्तों उत्कृष्ट सेवा पदक प्राप्तकर्ता और 19 हैं सराहनीय सेवा पदक प्राप्तकर्ता। ठीक है, तो आपको टोटल याद रखने हैं 26 पुलिसकर्मी हैं। अगला प्रश्न है कि राज्य के किस इतिहासकार को पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? तो राज्य के इतिहासकार हैं दोस्तों डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच, जिन्हें पद्मश्री पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। गणतंत्र दिवस के अवसर पर पूरे देश में 110 व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार दिए गए। ठीक है, और पाँच व्यक्तियों को दोस्तों पद्म विभूषण दिए गए और पद्म भूषण जो दिया गया तो वह दोस्तों सत्रह व्यक्तियों को दिया गया है। ठीक है, 110 दोस्तों पद्मश्री प्राप्त करता है, पाँच है दोस्तों पद्म विभूषण प्राप्त करता, सत्रह है दोस्तों पद्म भूषण प्राप्त करता। ठीक है, तो आपको टोटल याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के कितने आईपीएस ऑफिसरों को राष्ट्रपति पुलिस पदक से सम्मानित किया गया? तो राज्य के दोस्तों चार पुलिसकर्मियों को राष्ट्रपति ने पुलिस पदक से सम्मानित किया है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है। अगला प्रश्न है, राज्य के किस मार्ग का नाम नंदा राजजात मार्ग क्या? तो दोस्तों राज्य के थराली वाण मार्ग का नाम नंदा राजजात मार्ग किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आपको याद रखना है कि थराली वाण मार्ग का नाम चेंज किया गया और इसका नया नाम रखा गया है नंदा राजजात मार्ग। ठीक है, क्योंकि दोस्तों इसी मार्ग से जो होती है नंदा देवी राजजात यात्रा निकलती है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रपति द्वारा गणतंत्र दिवस समारोह में कितने सैन्य कर्मियों को कीर्ति चक्र से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स कीर्ति चक्र से छह सैन्य कर्मियों को सम्मानित किया गया है। सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, कौन सा देश मृत्युदंड के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग करने वाला विश्व का पहला देश बन गया है? तो दोस्तों अमेरिका। अमेरिका विश्व का पहला देश बना है जिसने मृत्युदंड के लिए नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया है। तो सही आंसर रहा ऑप्शन बी। ठीक है, अमेरिका का दोस्तों एक दोषी था केनेथ यूजिन स्मिथ। ठीक है, केनेथ यूजिन स्मिथ जिसे मृत्युदंड दिया गया और इसे मृत्युदंड नाइट्रोजन गैस का उपयोग कर दिया गया है। बारहवां प्रश्न है, संसद रत्न पुरस्कार 2023 कितने सांसदों को दिया जाने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों सांसद संसद रत्न पुरस्कार 2023 जो दिया जाएगा तो यह है पाँच सांसदों को दिया जाना है। ये पुरस्कार दोस्तों 17 फरवरी को वितरित किया जाएगा। तो याद रखिएगा कि प्रत्येक वर्ष, ठीक है, उत्कृष्ट कार्य हेतु यह पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, और 2023 के लिए दोस्तों कितने कितने सांसद चुने गए हैं? पाँच। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का पहला सिग्नेचर ब्रिज किस हाईवे पर बनाया जाएगा? तो राज्य का पहला सिग्नेचर ब्रिज बनाया जाएगा दोस्तों बद्रीनाथ हाईवे पर। ठीक है, ऋषिकेश बद्रीनाथ हाईवे पर दोस्तों इसे बनाया जाएगा। और जनपद की बात करें तो यह दोस्तों पौड़ी गढ़वाल जनपद में बनाया जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल ही में मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना को किस राज्य में शुरू किया गया? तो यह शुरू किया गया है दोस्तों उत्तराखंड जनपद में। सही आंसर है हमारा ऑप्शन ए। ठीक है, मुख्यमंत्री ग्राम संपर्क योजना तो यह उत्तराखंड राज्य में शुरू की गई है। इसके तहत जो होगा दोस्तों, 250, ठीक है, 250 से कम आबादी वाले गांव को सड़कों से जोड़ा जाएगा। ठीक है, और इस योजना को शुरू जो किया गया तो 4 दिसंबर 2023 को शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन रहेगा जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होगा कि गणतंत्र दिवस 2024 समारोह में किस देश के राष्ट्रपति अतिथि रहे। ठीक है, तो बताइएगा कि गणतंत्र दिवस 2024 के समारोह में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि के रूप में आए थे। ठीक है, ब्राजील, मिस्र और फ्रांस, जापान। ठीक है, तो ऑप्शन दिए हैं आपको, कमेंट करके आंसर जरूर दीजिएगा। साथ में बताइएगा दोस्तों आज की क्लास आपको कैसी लगी। ये सभी क्वेश्चन दोस्तों आपके आने वाले उत्तराखंड के किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।